अशोक अगनिपथी एक ऐसे नाम है जिनोंने वित्रूप ग्रस्त विवस्था के प्रति अपनी प्रहार धर्मे मानसिक्ता के प्रहार किये हैं और अल्याई सुतनत के खिलाब जब आवश्कता पड़ी तो बगावत के बयान भिखने में कोई परहेज नहीं किया आईए देश कैसे वरेंड वाडी पुत्र का हम अभिनंदन करें आग इतनी है कि सागर उबाल कर रख दें आग इतनी है कि सागर उबाल कर रख दें बात आजाय को परवत उचाल कर रख दें आए मेरे देश तेरे जख्मों की सवगनदू हमें तू जो कहते तू कली जाज़ा कर रहे हैं एक बार जो दार दालिया भाई अशो आदनी स्रधे स्री वीर पटेल जी ने वह सुंदर कभियों की टीम सजाई है इस पटेल सेवा संस्थान के इस प्रणम में कारेक्रम इस लवपुरुस के जनमोसो के कारेक्रम को इस पावन पवित्र आयोजन को मैं प्रणाम करता हूँ और इस आयोजन से जुड़े हुए सभी आयोजन समित से जुड़े हुए सभी प्रबुद्ध जनों को आप सभी लोगों को मैं पुना प्रणाम करता हूँ निश्चित रूप से बड़े लोग हैं ये बड़ा कारे है कि हम अपने महापुरुष्णों के विचार जन जन तक पहुचाने का ये पावन पवित्र कारे करें हमारे देश के एक बड़े कलमकार ने लिखा कि नए घर में चीजे पुरानी अब कौन रगता है मैं पटेल सेवा संस्थान को मैं समर्पित करता हूँ ये चार पंक्तियां हमारे देश के एक बड़े कलमकार में लिखा कि नए घर में चीजे पुरानी अब कौन रगता है परिंदों के लिए कुंदों में पानी अब कौन रगता है ये तो कुछ ही लोग हैं जो गिरती हुई दीवार हैं थामें वरना सलीके से भुजर्बों की निशानी अपकौन रगता है और एक छोटी सी घटना से जोड़ते हुए मैं शुरू करता हूँ स्वामी विवेकानंद जी विश्व धरम सम्मेलन में गए उनसे एक अंग्रेजी पत्रकाल ने प्रश्ण पोछा आपने जो कुरता पहन रख्या है ये हिंदोस्तानी है ये भी हिंदोस्तानी है फर आपने अपने पैरों में जूते विदेशी किसलिए पहन रख्ये हैं स्वामी जी ने उत्तर दिया और स्वामी विवेका नंद जी जैसे विराट व्यक्तित्तु का उत्तर आप सब बहुत रबुत लोग हैं उनका जवाब उनका उत्तर आप सब के हरदे तक पहुँचे तो फिर दोनों हाथ खड़े करके तालियों के महोसों के साथ उस व्यक्तित्तु का अभिननन करियेगा मैं शुरू करूंगा अपनी कविता स्वामी विवेका नंद जी ने जवाब दिया कि सुन रहे अंगरे जी पत्रकार तेरी बास सच है मैंने सिर पे जो पगड़ी पहन रखी ये हिंदुस्तानी है मैंने शरीर पे जो कुर्ता पहन रखा ये हिंदुस्तानी है मैंने शरीर पे जो धोती पहन रखी ये भी हिंदुस्तानी है मगर अपने पैरों में जूते विदेशी इसलिए पहन रखे हैं ताकि तुम जैसे धूर्त विदेशियों को तुम्हारी अवकात का अंदाजा रहे कि हम हंदोस्तानियों के सामने तुम्हारी अवकात क्या है तब आईए तब आईए मैं इस परंपरा का निर्वाहन करते हुए चार पंग्तियों से शुरू करता हूँ निवेदन करता हूँ चार पंग्तियों और विशेश रूप से इस देश की युवा पुईड़ी पीड़ी से निवेदन करते हुए मैं चार पंग्तियों मन्च की इजाज़त चाहते हुए शुरू करता हूँ कि पूजाना हुई जो वीर बाकुरों की देश में तो कि पूजाना हुई जो वीर बाकुरों की देश में तो पाठ बलिदान का पढ़ाया ना गया तो फिर कि पाठ बलिदान का पढ़ाया ना गया तो फिर राश्ट का युवा महा गुमानी बन जाएगा कि पाठठ बलिदान का पढ़ाया ना गया तो फिर राष्ट का युवा महां गुमानी बन जाएगा तो देश प्रेम की पवित्र भावना संजोने वाला शीश को चलाने वाला मानी बन जाएगा कि शीष को चलाने वाला मानी बन जाएगा वो शेखर सुभाश की कहानी जो पढ़ेगा वही क्रांतिकारी और बलिदानी बन जाएगा कि शेखर सुभाश की कहानी जो पढ़ेगा वही क्रांतिकारी और बलिदानी बन जाएगा तो मात तुम्हे निहारती है आज वो पुकारती है मैं चार पंतियां मातर शक्तियों की गरिमा में उपस्तिती है और भी मातर शक्ति की गरिमा में उपस्तिती है मैं चार पंतियां समर्पित करता हूँ कि मात तुम्हे निहारती है आज वो पुकारती है जागिये वह अपनी जवानी को जगाईए और धर्म जाती बांट बांट देश को न तोड़िये यूं अपनों से अपनों की दूरियां मिटाईए तो इरशा की आग में ये देश जलने न पाए दैस दंब भावना से वतन बचाईए ओ भारती अमान साभिमान को बचाने है तो बेटियों को जासी वाली रानी साभ बनाईए तो गीत आप इस तौल दोनों साथ साथ रखते हो इस चार पंकियां विशेस आप सब की अदालत में रखता हूँ आप सब प्रबुद्ध लोग है शही सिरोमणी चंशेखर आजाथ ये भूम है जी कि ये भूम है पावन पवित्र भूम है मैं नमन करता हूँ इस पावन पवित्र भूम पर आजाजी के एक मित्र ने एक प्रश्ण किया कि गीता और पिस्तौल दोनों साथ में क्यों रखते हूँ आजाजी ने जवाब दिया दो पंक्तियों में सवाल और दो पंक्तियों में जवाब पस इसी भावभूम का इचंदे चार पंक्तियां मैं पढ़ता हूँ लगे कहीं मैंने चंद्शेखर आजाजी के पूरे जीवन दर्सन को उतारने की एक कोशिश की है तो फिर किसी का हाथ खामोस न रहे मैं चार पंक्तियां विशेश पढ़ता हूँ उनके मित्र प्रश्ण करते हूँ राजाजी जवाब देते है कि गीता पिस तौल दोनों साथ साथ रखते हो कि दोनों में समानता है या कि कोई दूरी है वो बोले चंदर शेखर की क्लांती पिस्तावले और गीता के बिना हमारी प्रेणा यद्धूरी है वो शत्रों को जल से मिटाने हे तु बंधुवर गीता भी जरूरी पिस्तावल भी जरूरी है शत्रों को जल से मिटाने हे तु बंधुवर गीता भी जरूरी पिस्तावल भी जरूरी है तो भारतिय सैनिकों का शौरिथा उफान पर नेता जी आजाद हिं फौश सेना का गठन किया सेना भारताई अंग्रेजों से लोहा लेने के लिए बरसात पमौसम आ गया सैनिकों के पास लड़ने के लिए हथियार खाने के लिए अन नहीं था सैनिकों को आदेश दिया गया कि सेना पीछे हट जाए नेता सुभाश चंजी बोस ने सेना को पीछे हटने का आदेश नहीं दिया उनकी क्या भावना होगी कुरी सेना की क्या भावना रही होगी मैं इस भावना के साथ कुछ पंग्तियां पढ़ता हूँ कि भारती अशैनिकों का शौर था उठान पर पीछे हटने को जब उनसे कहा गया और जोश जना क्रोस वाभिमान था जगा हुआ कुद्ध बाकुरे थे नहीं उनसे रहा गया तो रक्त में उबाल लिये और क्रांती की मशाल लिये की रक्त में उबाल लिये और क्रांती की मशाल लिये आंखे लाल लाल नहीं उनसे सहा गया की आंखे लाल लाल नहीं उनसे सहा गया जय हिंद जय हिंद जय हिंद बोलकर कारमा वो शत्रों की चौकिया ढ़ा गया कि जय हिंद जय हिंद जय हिंद बोलकर कारमा वो शत्रों की चौकिया ढ़ा गया तो राणा का लहू शरीर में उबाल मारता है और उन वीर बाकरों की क्या भावना थी मैं इसी भावना के साथ चार पंकियां और पंका हूँ कि राणा का लहू शरीर में उबाल मारता है खाई हैं जिनोंने घास पात वाली रोटियां और स्वाभी मानी देश भक्त बोश का वो जैगोश ध्यान में सदयो रही बापू की लंगोटियां तो वक्ष के समक्ष की वक्ष के समक्ष देश की सुतंतरता का लख्ष जीत लेंगे शत्र से उँची उँची चोटियां की जीत लेंगे शत्र से उँची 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 चोटियां कि सिर पे कफन बान निकले हैं आज हम काली को खिलाने है तो शत्रूओं की बोटिया कि सिर पे कफन बान निकले हैं आज हम काली को खिलाने है तो शत्रूओं की बोटिया मैं चार पंक्तिया और पढ़ता हूँ तालिया आपकी कमजोर है मैं चार पंग्तियां और पढ़ता हूँ, विशेश चार पंग्तियां समर्पित करता हूँ, कि जहासी वाली रानी की रवानी मरदानी देख, शत्रूं का दल हाए हाए बोलने लगा, और रानी जो भवानी बन शीश काटने लगी तो, रण खेतर शत्रूं का दम तोलने लगा, वो शत्रू रह गया दंग, देश प्रेम वाला रंग, रानी की रगों में मानो जोश घोलने लगा, वो एक ही अकेली अलबेली खेली मौत से तो, मौत का ही खुद अभिमान डोलने लगा, तो जानता है विश्वय अहिंसा के पुजारी हम, जानता है विश्वय अहिंसा के पुजारी हम, जब हमारे देश में देश विरोधी गत्विदिया होने लगें, तो एक कलमकार को लिखना पड़ता है, उसको लिखना उसकी मजबूरी हो जाती हमारे देश के एक बड़े कलमकार में कहीं लिखा, कि कली बेज देंगे, सुमन बेज देंगे, कि कली बेज देंगे, सुमन बेज देंगे, धरा बेज देंगे, गगन बेज देंगे, अगर सो गए ये कलम के पुजारी, तो वतन के पुजारी वतन बेज देंगे, कहीं वतन के पुजारी वतन न बेचने पाएं हम कलमकारों को सच लिखना होगा हमारे देश के बड़े कलमकार डक्टर हरियोम पमार जी ने कहीं लिखा कि सच कहने की हिम्मत रखते हैं दुनियादारी की कला नहीं रखते अक्सर बसते हैं मिलने जुलने से मिलते हैं तो फिर फासला नहीं रखते आवाज तल्क है तीखी है तो है हम दोस्वरवाला गला नहीं रखते तब मैं चार पंक्तियां विशेश रूप से आप सभी को समर्पित करते हुँ पढ़ना चाहता हूं कि जानता है विश्वय अहिंसा के पुजारी हम मजबूरी आई तभी इंसा अपनाई है जब हमारी सेना पर गंदी सियासत राजनीत के दौरा होने लगे तो एक कलमकार को लिखना पढ़ता है कि जानता है विश्वय अहिंसा के पुजारी हम मजबूरी आई तभी इंसा अपनाई है जब जब उठे सीष हमको गिराने है तू तब तब हमने कटार भी उठाई है तो सीष तो कटा भले है पर ना जुका है सीष लाश पर लाश देश हित में बिछाई है कि लाश पर लाश देश हित में बिछाई है और शत्र हो या देश के दलालों से बता दे कोई लालों ने ही भारत की लालिमा बचाई है तो वाई उजल अन्न जो यहां का ले रहे सदैवा मैं चार पंक्तियां और पढ़ना चाहता हूँ पढ़िए जब हमारे देश में देश के प्रतिष्ठित सिंच्ञ संस्थान जेनियु जैसे संस्थान जेनियु जैसे विश्व विद्याले में देश विरोधी गत्विदियां होने लगे तो एक कलमकार को लिखना पड़ता है मैं चार पंक्तियां विशेस आपको समर्पित करता हूँ कि वायुजल अन जो यहां का ले रहे सदैव जन में यहीं पे यहीं की बुराई गाते हैं और माने वो दिया उन्हें जो दिया हमें तुम्हें है कि माने वो दिया उन्हें जो दिया हमें तुम्हें हैं खाते हैं यहीं की परविदेश की बजाते हैं तो शत्रु से खतरनाक आस्तीन के हिसाब दूद जो पिलाते हैं उन्हीं को डस जाते हैं और सापवास बोलों को यह शायद पता नहीं है बंशी जो बजाते हैं वो चक्र भी चलाते हैं वाँ सुन्दर रशुक वाँ सुन्दर रशुक वाँ सुन्दर इसापवा सपूलों को ये शायद पता नहीं है बंशी जो बजाते हैं वो चक्र भी चलाते हैं तो भटके हैं नौजवान देश के विधान से जो जी वाँ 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 तरह भटके हैं नौजवान देश के विधान से जो अभी हमारे देश में कहती हासिक दिन देखा हमारा देश सखंड हुआ 370 हटी कुछ अभी सरकार को और करना है कुछ क्या करना बहुत कुछ है लेकिन इस दिशा में अभी बहुत कुछ करना है मैं एक कानून की मांग करता हूँ इस देश से यहाँ पर बहुत सी विचार धाराओं के लोग बैठे होंगे लेकिन लगे कि देश के लिए ये कानून बनना चा तो आप शान तो होकर सुन सकते हैं मैं आपके मौन को भी सुईकार करूंगा लेकिन कहीं लगे कि कानून इस देश में होना चाहिए तो फिर दोनों हाथ लहराते हुए हवा में समर्थन की तालियों के साथ मुझे बताईएगा मैं चार पंगतियां विशेस आपकी अदालत मे रखता हूँ कि भट के हैं नौजवान देश के विधान से जो पाठ देश प्रेम का उन्हें पढ़ाना चाहिए कोई भी छेत्र मान मात्र भूम का उन्हें बढ़ाना चाहिए तो देश के जो मान स्वाभी मान के विरोधी उन्हें जनता के सामने फासी चढ़ाना चाहिए और नारे मात्र भूम के विरोध में लगाए जो भी उसको तुरंत भम से उलाना चाहिए कि भटके हैं नौजवान देश के विधान से जो पाठ देश प्रेम का उन्हें पढ़ाना चाहिए और खेल हो या युद्ध हो या देश का कोई भी खेत्र मान मात्र भूम का उन्हें बढ़ाना चाहिए तो देश के जो मान स्वाभी मान के विरोधी उन्हें कि देश के जो मान स्वाभी मान के विरोधी उन्हें जनता के सामने फासी चढ़ाना चाहिए जन्ता के सामने फासी चड़ाना चाहिए और नारे मात्री भूम के विरोध में लगाए जो भी उसको तुरंत पम से उडाना चाहिए और आईये मैं चार पंतियां और पढ़ता हूँ कि याद नहीं सोय हुए सिंह को जगा दिया तो कि याद नहीं सोय हुए सिंग को जगा दिया तो जंगली सी आरबिल ढून नहीं पाएगा ओ चक्रधारी नायकों ने चक्र फिर चला दिया तो राख्छसों का बाप भी देश छोड जाएगा तो शिव नेत्र नेत्र खोल डमरू बजा दिया तो तांडों शत्रों की पिड़िया रुलाएगा ओ भारती सैनिकों ने चाह लिया जिस दिन पाख भी कहीं ता इतिहास ही बजाएगा कि बज़ियागा जाएगा प्रश भार भी कर दो ए। झाल झाल